दस साल के अंदर कांग्रेस के जमाने में पाकिस्तान से आलिया-मालिया-जमालिया आते थे, बम धमाके करते थे और चले जाते थे। पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया।
बिहार में loksabha chunav के नजदीक आते ही अब बड़े-बड़े नेताओं का जमावड़ा लगने लगा है। देखिए, बड़े-बड़े चेहरे बिहार में loksabha chunav से पहले जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं। इस बीच देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जनसभा के बाद अब केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah Bihar के गुरारू पहुंचे थे, जहां पर औरंगाबाद के सांसद और बिहार सरकार के कई मंत्रियों के साथ दोनों डिप्टी सीएम, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय मंच पर मौजूद थे। वहीं पाकिस्तान पर Amit Shah ने खूब गरजा है। Amit Shah गरजते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकार जब थी तो वो लोग पाकिस्तान वाले आलिया-मालिया-जमालिया आते थे और मार कर चले जाते थे, गोलियां बरसाते थे, बम बरसाते थे, मगर मोदी सरकार में अब घर में घुसकर हम मारते हैं। लालू प्रसाद यादव की सरकार पर उन्होंने खूब जो है बोला है। बात करें कांग्रेस की सरकार की तो उस पर भी खूब बड़ा बयान दिया है। क्या कुछ कह रहे हैं और किस तरीके से गरजते हुए Amit Shah नजर आ रहे हैं मंच से, जरा सुनिए।
एक गठबंधन की पार्टियां, कांग्रेस पार्टी, लालू प्रसाद यादव राम मंदिर को लटकाते रहे, भटकाते रहे, अटकाते रहे। आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया। एक पांच साल में ही मोदी जी ने केस भी जीता, भूमि पूजन भी किया और राम लल्ला को अपने भव्य मंदिर में बिठाने का काम भी 22 जनवरी को कर दिया। और 17 तारीख को राम लल्ला अपने भव्य मंदिर में पहली बार रामनवमी मनाएंगे, अपना बर्थडे मनाएंगे। और इसका आनंद आप सभी को है या नहीं है? जरा जोर से बोलो, है या नहीं है? मोदी जी ने ऐसे कई असंभव काम कर दिए। मुझे बताओ, मुझे बताओ औरंगाबाद वालों, गया वालों, ये कश्मीर जो है हमारा है या नहीं है? जरा जोर से बोलो, है या नहीं है? धारा 370 जानी चाहिए थी या नहीं जानी चाहिए थी?
मगर कांग्रेस पार्टी, ये लालू प्रसाद यादव धारा 370 को हटाने नहीं देते थे। मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को धारा 370 को समाप्त कर दिया और कश्मीर को हमेशा के लिए भारत का हिस्सा बनाया। कांग्रेस के जमाने में 10 साल में, 10 साल के अंदर कांग्रेस के जमाने में हर रोज पाकिस्तान से आलिया-मालिया-जमालिया आते थे, बम धमाके करते थे और चले जाते थे, कोई कुछ नहीं बोलता था। मोदी जी आए, उरी में किया, पुलवामा में किया, मगर ये आतंकवादी भूल गए, एक कांग्रेस की सरकार नहीं है, भाजपा सरकार है और मनमोहन सिंह जी नहीं है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री है। दस ही दिन के अंदर, दस ही दिन के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक कर कर पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। भाइयों और बहनों, मोदी जी ने 10 साल में देश के करोड़ों गरीबों के लिए 80 करोड़ गरीबों को 5 किलो प्रति माह प्रति व्यक्ति मुफ्त राशन दिया, 12 करोड़ शौचालय बनाए, 4 करोड़ लोगों को घर दिया, 10 करोड़ से ज्यादा लोगों को गैस का कनेक्शन दिया, 14 करोड़ लोगों को नल से जल दिया और 60 करोड़ लोगों को 5 लाख तक का मुफ्त इलाज देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। और अभी-अभी हमारे सम्राट भाई उप मुख्यमंत्री बने, पूरे बिहार के अंदर आयुष्मान भारत योजना को लागू करने का काम एनडीए की नीतीश कुमार और सम्राट चौधरी सरकार ने किया है। मित्रों, सम्राट चौधरी सरकार, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। पहले गरीब के घर में बीमारी आती थी तो बाप ही 10-15 दिन के बाद बेटे को कहता था, बेटा घर ले जाओ, मैं तो बीमारी से मरूंगा, मेरे इलाज के कर्ज के तले तेरा परिवार भी मर जाएगा। आज कोई बाप को ऐसा करने की जरूरत नहीं है। दिल्ली में बैठा हुआ उनका बेटा नरेंद्र मोदी 5 लाख तक का इलाज करा देता है। भाई और बहनों, इस क्षेत्र के लिए मोदी जी ने देश को नक्सलवाद से मुक्त कराने के कगार पर पहुंचाया है। अपना ये औरंगाबाद, एक जमाने में शाम के समय में यहां सभा नहीं होती थी, नक्सलवादी बम धमाका करते थे। आज यहां सड़क, स्वास्थ्य, शिक्षा की बात हो रही है और बिहार और झारखंड नक्सलवाद से, उग्रवाद से पूर्णतया मुक्त हो गए हैं। हमने 2019 से अब तक सिर्फ पांच साल में 200 नए कैंप बनाए, 14 पोलिट ब्यूरो कमेटी के मेंबर या तो सरेंडर हुए या मार दिए गए। बूढ़ा पहाड़ और चकरबंदा जैसे क्षेत्रों को मुक्त कराया और बिहार झारखंड में ढेर सारे शिक्षा के काम किए। औरंगाबाद में आईटीआई और दो स्किल सेंटर, गया में दो केंद्रीय विद्यालय, दो जवाहर विद्यालय, औरंगाबाद में दो केंद्रीय विद्यालय, एक एक जवाहर विद्यालय, गया में साहिट मोबाइल टावर, औरंगाबाद में अट्ठाईस अट्ठावन मोबाइल टावर, पांच हजार नए डाकघर सिर्फ ये दो जिलों में, और तीस बैंक की शाखाएं औरंगाबाद में, आठ एटीएम औरंगाबाद में, छियासठ बैंक शाखाएं गया में और बत्तीस एटीएम गया में पांच साल में खोलने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया। और औरंगाबाद में ये सुशील जी देखते हैं एकदम शांत आदमी, मगर जब औरंगाबाद के विकास की बात आती है तो सभी से लड़ पड़ते हैं। और इसी का कारण है आवास योजना का औरंगाबाद में सबसे ज्यादा घर कोई एक जिले में बना है तो नब्बे हजार घर औरंगाबाद में बना है। आयुष्मान भारत दो लाख तीस हजार लोगों को पांच लाख तक का फायदा मिला है। दो लाख पच्चीस हजार माताओं को गैस का सिलेंडर मिला। औरंगाबाद में तीन लाख गरीब घरों में नल से जल पहुंचा और एक लाख अस्सी हजार किसानों को छह हजार रुपया।
loksabha chunav के पहले अमित शाह का अलग अंदाज नजर आया। देखिए, अमित शाह ने खुले मंच से उन लोगों को चेताया। लालू प्रसाद यादव पर भड़कते हुए अमित शाह नजर आ रहे थे और खुले मंच से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से आलिया-मालिया-जमालिया आते हैं, बम धमाके करते हैं और चले जाते थे, मगर अब हम मारते हैं, घर में घुसकर मारते हैं। कांग्रेस की सरकार पर भी उन्होंने खूब बड़ा बयान दिया। लालू प्रसाद यादव पर भी भड़कते हुए नजर आ रहे थे अमित शाह। बहरहाल अब देखना है कि loksabha chunav के पहले भारतीय जनता पार्टी बड़े बड़े नेताओं को बिहार बुला रही है, कितना फायदा बिहार में होता है। अमित शाह ने इस बात का भी दावा किया है कि पिछली बार उनचालीस सीट एनडीए को आई थी, अब इस बार 40 की 40 सीट बिहार में जीतेंगे। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Live Cities को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।